गुड मॉर्निंग स्टुएंट्स आज का ही वीडियो लेक्षर पार्षद अंतर्णियम के संबंद में इसे इंग्लिश में का जाता है आर्टीकल आफ एस्सेशेशन प्रत्य कंपनी को रेजिस्ट्रेशन करवाने के लिए दो महत्मुन डॉक्यमेंट्स बनाने पड़ते हैं एक उतार पार्षद सीमानियम जिसकी वारे में आपड़ने पूर्व में पढ़ा है दूसरा उतार पार्षद अंतर्णियम आर्टीकल आफ एस्सेशन पार्षद अंतर्णियम को भार्ती कंपनी अधिनियम 2013-2, subsection 5 की अंतर्णियम के आफ उन पार्षद अंतर्णियमों से है जो पिछली अधिनियम अथ्वा इस अधिनियम के अधिन मूल रुप से बनाया गया अथ्वा समय समय पर पत्रिरवर्टेट किया गया है यहां पर ज इसके पूर्में प्रस्लित बारतीं कंपणर की अधिन बनाया गया हो रेक्ष्टर किया गया Celि है कि इस पैठर कंपणर के सिर्त है की लौड लाइसे पात्षित प्रस्ट पेरी ऊंतर linhогоat जिरून कमपणी का समंदिन होता है उर अंतर नियममे के आंतर नियमें कॉंपनी के आंजती है जिसके आधहर पर पार्श सीमय नियम बतलाए है बात्रों को पूरा क्या AT. वास्तों वे पार्षब अंतर्नियम क्या है आंतर्नियम और आंतर्नियम संबंदि नियम सभी प्रकार की रूल से रेगुलिशन्स बाई लॉज जो पार्षब सीमन नियम बताए गई है उन बातों को कंप्री किस प्रकार से पूरा करेगी उसके संदर में आवशक नियम आउडी संचालों को और अंतर्नियम के माध्यम से डिफाइन किया जाता है अब आता है पार्षब अंतर्नियम के विशिषते हैं क्या होती है जैसे ही मैं आपको बादाय रहे है डोकिमईनूंद content rules, recognition and bylaws of company. ये एक महत्मुश लेक होता है जिसमें कमपनी के नियमो उपनियमो हवं वी नियमो का उन्यमो का उन्लेक होता है. ये मूल रूप से प्रत्य कमपनी के दवा बना जाते हैं अथो इसमें समय पर परिवर्तन किया जाता है. आर्टिकल में और अरिजिनली ट्रेमड और यह मौली गुरूप में जाता है और समय समय और परिवर्तन किया जा सकता है लिए जेनाता है आंतरन्यंग किसी भी कंपनी किसी विदान अंत्वा कंपनी अधिनियुङ में अधिन विद्धना जाए जाती है जो बाते लिखी गई कंपने की अधिकार सेल पूरा करेगी उसके संदर में आवशक नियम आवशक रूज और रिगूलिशन बाई-लोज पार्शाद अंतरमने दूनियागी इस लिए जाते हैं प्रभंध के मामळोगन नियमन अंत नियमस में उन तरीकों प्रारुपों को निर्धेत क्याएઅ जिनकी अनुरुप कम्पनी के कारिकलाप की जाते हैं, कारिकलाप की जाएंगे है आप पाश्त करतं हैं कमपनी के संचाल्कों को आधिकार एवं कर्तवियों को भी डिफायन करते हैं कोई कोई भी व्यक्ति इनको देख सकता है और आवशक शिल देकर इनकी प्रत्लिपी कंपनी से प्राप्त कर सकता है पार्षद अंतनियम मुद्रित होता है प्रिंटेट फर्म के अंतकर होता है पार्षद अंतनियम के संबंद में कुछ मॉडल्स दिए गए जिनका भी हम आगे अधिन करेंगे कि अलग अलग प्रारूप दिए गया अनुसुची प्रथम की शार्णी एफ से लिए के बीच में उनकी अनुप पार्षद अंतनियम तयार करवाया जाता है अलग अलग कंपनी में अलग तरह का प्रारूप दिया गया इसमें प्रवर्तन पॉसिबल है प्रार्वर्तन किया जा सकता है नीजी कम्पणी के लिए पार्षद अंतनियम के अलेख से इस कोई जो अलग से अंतनियम बनाने परते हैं अब आता है forms and formaties of article अंतर्णियम के प्रारूप पर आपचाइकता है Company अधिनियम 2013 के अनुसुची प्रथम की शार्णी F से लेकर जेतक पार्षद अंतर्णियम अलगल कम्पनी के संद में पार्षद अंतर्णियम के प्रारूपों का उल्ली किया गया है Table F प्रषद अंतर्णियम का प्रारूप प्रारूप बन दाए गया है उसमें एकरान में रेगुलेशन दिये गये एकरान में नियम दिये गये कम्पनी चाहे तो इन नियमों का किस हत्तर की नियम कम्पनी पर एप्लिकेबर होगी ये भी अपने पार्षद अंतर्णियम में इसको भी उल्लेखित कर सकती है टैबिल जी आर्टिकल ऑफ ए कम्पनी लिमिटेड बाई गारंटी एंड हैविंग ए शेयर कैपिडल ऐसी कम्पनी जो गारंटी के दोआ सिमिदायत वाली कम्पनी है और जिसमें अंश्पुंजी है उसके पार्षद अंतर्णियम का प्रारूप टैबिल जी में दिया गया ह इसे प्रेकार से टैबिल एच के अंतर्गत कम्पनी जो गारंटी के दोआ सिमिदायत वाली कम्पनी जिसमें अंश्पुंजी नहीं है उसके प्रारूप का उल्लेग टैबिल एच के अंतर्गत किया गया है इसे प्रेकार से अनलिमिटेड कम्पनी जो असिमिदायत वाली कम कंपनी और जिसमें अंश्पुंजी नहीं है उस कंपनी की प्रारूप का उल्यक टैबिल जे में या गया है कुछ फॉमर्टिश को पूरा करना पड़ता है कि पूरती पार्शन अंतरियम को बनाते समय करनी पड़ती है कि पांशन नहीं है जो कंप्री बना रही है हम आला कि कंप्री के संद में है मैं अभी मैंने आप लोग को उल्ले किया है कि उसके अनुरूप बनाया जाना चाहिए कोई भी कम्पनी संबंदीस शार्णी में दीए गए सबी अत्वा कुछ नियमों को अपना सकती है उसका उद्ले कम्पनी को अपने पार्षत अन्तर नियमों में करना पड़े गा अंतर नियमों में नियमों पर क्रम संख्या लिखी विबख्त होना चाहिए तथा अंतर निमों पर सभी सब्सक्राइबर्स के सिग्निचर भी होने चीछ इट इस सब्सक्राइबर के जाते हैं अपना पता अपना संपुर्ण विवर्ण और कम से कम एक शाक्षी के द्वारा अपने हस्ताक्ष्ण का प्रमानन भी करवाना पड़ता है अब आता है प्राविजिंस विग्रेस्पेक्ट तुदे कंटेंज अफ आर्टिकल अंतरनीमों की विश्यवस्थ्व समंदी प्रावधान अगली स्लाइड के अंतगत पार्शद अंतरनीम की विश्यवस्थ्व का उल्ले किया जाएगा किनकी विश्यों के संदर में पार्षद अंतर नियम में नियम दिये होते हैं कंपनी के कारिक लापों के प्रभंदन है कि वी नियम अन्टी Regulation for the Management of Affairs of Company प्रत्की कंपनी के अंतर नियमों में वे सभी नियम सम्लित कि जाने चाहिए जो कंपनी के कारिक लापों के प्रभंदन के लिए जरूरी है देखिए प्रहमें आपने को बात बताएगे यह पार्षद अंतर नियम के आंतरिक प्रभंद संबंदी नियमों का उल्लिक करता है कम्पनी की गतिविदियों का संचला किस प्रकार से होगा। कम्पनी के संचला किस लुप में कारी करेंगे। कम्पनी के उद्धेशियों को किस तरीके से प्राप्ट किया जाएगा। उन सभी के बारे में नियम दी जाते हैं। इसलिए ये बात आए कि कंपनी के कारेकलापों के प्रबंदन के संबंद में सभी प्रकार की नियमों का उल्लेक पार्षद अंतर्णियम में कर दिया जाना चाहिए। अनि विशे कंपनी के अंतर्णियमों में वे सभी विश्यों को समीद किया जाना चाहिए। जिने सरकार की द्वारा निर्धायत किया गया है कि इने पार्षद अंतर्णियम में जोड़ा जाना जरूरी है। सरकार कोई भी ऐसा नियम नहीं बनाएगी जो किसी कंपनी को अंतर नियमों में कोई नियम जोड़ने से रोकता हो यह सेक्षिन 5 सब सेक्षिन 1 और 2 के इंतकर बात इसपश्च की गई है अंतर नियमों में परिवर्थन है तो अधिक कड़े और प्रभावी प्रावधान कलाई के लिए कि अंतर नियमों के किसी भी नियम विशेच संकल्प के द्वारा विशेच प्रस्ताओं के द्वारा परिवर्थन किया जा सकता है किन्तो कोई भी कंपणी अपने अंतरनियमों के नियमों में विवास्ता कर सकती है, कि वह उस नियम में परिवर्टन सर्व सम्मत्य से संकल पाइत कर के कर सकती है, मतब इसे और अधिक कड़े और प्रभावी प्रावधान के रूपे जोड़ा जा सकता है, कि यह कारी कर सकते हैं कि इस बात का उल्लिक किया जा सकता है कि अंतर निमें परिवर्त नहीं तो कड़े प्रावधान कंपनी के समय में निर्मान के समय किया सकते हैं या समय में के पश्चात अंतर निमों में परिवर्तन के द्वरा ऐसे प्रावधान किये जा सकते हैं साधनी कंपनी अपने समामयम के बाद कभी भी विशेस तंकल पायत करके अंतर निमों के किनी प्रावधानों में परिवर्तन करने हैं तो अधिक कड़े निमों को अंतर निमों जोड़ सकती है अगर कंपणी ऐसा करती है तो कंपणी संबंदन के समय कंपणी के अंतन्यमों में उन्हें के परिवर्तन संबंदी कोई कड़े प्रावधान किये गए हैं अत्वा बाद में अंतन्यमों संशुदन करके इस परकार प्रावधान जोड़े गए हैं तो निर्धायत नितियों विश्य वस्तु के संदर में प्रावधन के बारे में आप यहां पर अभी मैंने आप लोगों को यहां बतायाता है कि मॉडल अंतर नियम में जो प्रारूप प्रारूप दिया गया है कि किस हद तक कंपनी इसको स्युकार करें इसका भी इसमोर लिख किया जाएगा पूर के कंपनी विधान में पंजिकरत कंपनियों पर यह लागूर नहीं होगा यह उप्रुक्त प्रावधन जो आप लोगों के सामने डिसकस किया गया है यह प्रावधन उन कंपनियों के अंतर नियम में पर लागूर नहीं होगे जो पूरवर्ति किसी भी कंपनी अधिन पंजिक्रत हैं अत्रवा समय समय पर उसमें परिवर्तन किया गया है. बिना अन्शमजी वाली गार्णटी कि दौरे सिमित कंपनी की दुछ बताया गया है कि ऐसी कंपनी अंतर्नियमों को बनाते समय एक विशेश बात को ध्यालमे रखने चाहिए वे बात यह है कि इसकी अंतर्नियमों में यदि कोई ऐसा प्राउधन किया गया है जिससे किसी सद् पार्षद अंतर्णियम की विश्वस्तु क्या होती है कौन-कौन से कंटेंट्स पार्षद अंतर्णियम में दे जाते हैं इसका उलेक हम अगली वीडियो लेक्षर के माध्यम से करेंगे अब बात आती है सीमानियम और अंतर्णियम की मद्दी का संबन्द तो रिलेशन बेट्विं देम इस डिस्कॉस अंडर दे फॉलिंग सभेट्स मेमुरेंडम इस चार्टर की पार्षद सीमानियम कंपनी का अधिकार पत्र होता है कंपनी का समीधान होता है उसकी अनुरूप क मुलेशन बुलियुष है क्षद ज्राटर ना परता है इसलिए ममुरेंडियम को चार्टर कागा है जो कि प्रमुक्प्रलेख है जबकि आर्टिकल सहएक प्रकर्तिका प्रिलेख होता है जो पार्षत सीमानियम के अधिन बनायाता है अंतर्णियम सीमानियम को इस्पर्ष करते समय उनके पूरक होते हैं सप्लिमेंट होते हैं सीमानियम अंतर्णियम द्वार नियंतित नहीं होते हैं देखो अंतर्णियम सीमानियम के द्वार नियंतित होते हैं प्रत्य कंपनी के लिए पार्श्य प्रभंद संचालान को नियंतर नियमित करने के संदर में नियम दीवे होते हैं प्रत्य कंपनी के लिए पार्श्य प्रकरति का प्रिलेक होता है इसी प्रिकार से कंपनी बाई पक्शकालों के बीच वेधानिक संबन्दों को नियुदायद करता है पार्श्य प्रिलेक है पॉल में अब लगों को कि sound उड़ने में कमपणी का कि नाम स्थान उद्देश पूंजी दायत तो आभी रता के नाम पते हस्ताक्षी द्याधि का उल्ले मंसले उता है जिसके कमप्नी का कर तो का अंक्रिक प्रव dzi इंचालन को कमपणी को सुंवानियम पतना परता है जब की पराणियर निजी कंपनी के किसी भी कंपनी को अन्तिय निजी कंपनी कंपनी को अनुक्रिजफित नहीं बरना अनिवाई नहीं मों जो प्रारूरुक बताएगय है अनुसोची प्रत्म के टेबिल S से लेकिए जे तक उन प्राजुपों को भी अपने यहापट लागु कर सकती है इसलिए इनको अलग से बनानी की अनिवायता उन कंप्रुकू को नहीं होती है इसके लिए अलग से केंद्र अधिकर्नद करने के आążशक्ताथ नहीं होती है सीमानियम का निर्मान कंपनी अधिनियम के प्रावधान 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 के यह कण आधेका अधिकाल कमपनी प्राप करके ऐसे कारीयों को निमन या जा सकता है. सीवानियम सामने दिनना कम्पनियों बहाउं पक्रशकाल के शच्रशकाल के बिच के शंवद्रेख जा सब्सक्राइड़ा है. यह अंतर के आधार्ति आपाता है सीमानियम रिलेशन बिट्म इधर यह आता है इफेक्ट ऑफ मेमरें अफैसिशन और अप्रफाव क्या होता है देखिए सीमानियम और अंतर्णियम का रिश्टेशन होते ही यह दोनों दोक्यमेट पब्ली दोक्यमेंट हो जाते हैं और रिश्टेशन अफ मेंग अर्था जैसे ही इनका रिश्टेशन हो जाएगा यह माला जाएगा जैसे कंपनी के प्रतिक सजश्च्यों ने इन दोनों दोक्यमेंट पी शिलीचर किये बले इसे देखिए अभी दाता ही कर रहे है अभी दाता हो कि संक्या साथ, साथ हो सकती है, या अदनीजी कंपनी के दश्चा में मिनिमम्ट दो सकती है, किन्तो अगर माली जी किसी कंपनी के अंतकत, बाद में सदस्चियों के संक्याद 200 हो गई, 500 हो गई, तो रेजिटरेशन के परश्चात यह माला जाता है, कि प्रतिक कंपनी के सदस्चिय हैं, उन्होंने वैक्ति के लुप से इन डॉक्युमें्ट में शाइन की हैं इस लुप में कंपनी आएमिंटिया सदाश्यों को को बादी किरिक जानार सदस्यों के दायतू की उत्परती इसके माध्यम nr अंतरन्यों का पंजिन हो जाने पर कंपनी उन अंतरन्यों के अनुसार कारी करने और अपने सदस्यों को ठीक उसी परकार से बाद्दिक segregation कशेयल जाता है प्रणाम से प्रत्तिक सदर्श्य कम्पणी करने के लिए ब्रगानिक होता है बाद गेर्व RIGHTा होता है जैसे याजरर्शी को चुकाने ऑलड़ मेंबर ft present. फ्रिम से हैं यह क्मपनी करिंद का सजर्षिप कमपणी और भाद भी होता है ठीक। इसकार सजर्षियों के दोरा भी माद दिक है से टाहर जोन दीड़ क्या गया इसके उतगह non it tar formally applied यह कंपनी को वी उनKYK की पालना करनी पड़ती है एक प्रवार होता है कि सदर्वित नहीं करते को बात कर सकता है और के विप्रीद निया ले कि से इंजेक्शन औरście कोई भी कम्पणी अप्नी सदेश्यों के अधिकारों को ची नहीं सकते हैं अधेथ्र चेंद कंप्यिक वृद्ध अपनी अधिकारों का कानूरी रूप से प्रिवर्तित करवा सकता एंफ्रस करवा सकता है इसलिए 20वी बाउन्ड इस लारे मेंबर कंपनी मेंबर कर सकते हैं तो इसी पर कार से सदाश्य के पस अफत जेंं औरन्हीं कर सकते हैं यदे पर कंपनी की सदाश्या बीच आ peng अनुबंदolla नहीं होता किन्तु जब अंतर्णियमों की व्योस्ताओं के अधिन अपने अधिकायां को प्रयोग करते हैं तो एक सद्रश्य दूसरे सद्रश्य को कंपनी के माध्यम से बाद्धिक कर सकता है लौड हैत्रली ने इस संब्द में एक मामले एक वाद के संदर में कहा यदिपी अंतर्णियमों से कंपनी और सद्रश्यों के बीच अनुभंद उत्पन होता है किन्तु सद्रश्यों का आपस में कोई अनुभंद नहीं होता किन्तु अंतर्णियम सद्रश्यों के पारस्प्रिक अधिकारों को परिवाशित करते हैं ऐसे अधिकारों को सद्रश्य आपस मैं कंपनी के माध्यम से परेवर्देद करवा सकते हैं अथैज अपरतिक सद्श्य, किसी दूस्री सद्श्य पर वाल प्रस्थ cud करने के लिए स्वत्नतर होता है यदि वैं सद्श्य आधनियम के अ दुआ करता है अथ्य kiedy प्रश्ण यह आता है क्या अंतर्णियम तीसे प्रक्षकारों को बात दे करते हैं इसके बारे में का है कि कंपनी तीसे प्रक्षकारों को या तीसे प्रक्षकार कंपनी को किसी भी प्रकार से बात दे नहीं कर सकता है दूसरी शब्दों में अंतर्णियम से कंपनी और तीसे प प्रभाव के संदर में बताई जाती है इसके संदर में बाकी बातें नेक्स्ट वीडियो लेक्षर के माध्यम से आप लोगों को एक्स्पेंड की जाएगी थैंक्यू